बाग जतिन जन में नाम जतिनरनात मुखरजी का जन 7 दिसमबर 1889 में भेंगौल प्रेसिडेंसी ब्रिटिश इंडिया में हुआ था। वो एक भारते स्वतंतरता कारे करता थे। वो जुगांतर पार्टे के प्रमुख नेता थे जो बंगाल में क्रांतिकारी स्वतंतरता कारे करताओं का केंद्रिय संग था। बंगला में बाग शीरशक एक बाग के साथ हाथ से लड़ने के रूप में उनके साथ जुड़ गया कई स्रोतों में जतिन्र नाथ का सन 1900 में अनुशीरन समिती के संस्थापकों में से एक्के होने का उलेख है सन 1908 में वो डाजलिंग में उब्रे कई गिरोहों में से एक्के नेता थे जिसका उदेश स्वतंत्रता के लिए असंतोश फैलाना था और अपने सहयोगियों के साथ उन्होंने एक शाका भी शुरू की अनुशीलन समिती जिसे बंदन समिती भी काह जाता था जतिंडेनाथ ने अपने आदर्शो को सरल शब्दों में व्यक्त किया था अमरा मोर्बो जगत जगबे एक घटना बालसोर की लड़ाई के रूप में भी जानी जाती है जहाँ पर जतिंडेनाथ गंभीर रूप से गायल हो गए थे उनका 10 सितंबर सन 1915 में बालसोर अस्पताल में निधन हो गया भारत के लोग उनके इस स्वतंतरता संग्राम के बलेदान के लिए कृतग्य है